authentic चपली कबाब मटन का कीमा निकाल लेना है साबूत धनिया अजवाइन साही जीरा सूखे हुए अनार के दाने पीश लेना यानि के धर धरा पीश ले इस तरीके से आपने पीश लेना है कुटी हुई काली मिर्च गरब मसाला जीरा पोडर कस्मीरी लाल मिर्च का पोडर नमक देशी घी भुने हुए चने का आटा कुटी हुई लाल मिर्च प्याच टमाटर अद्रक लसन और हरी मिर्च धेर सारा धनिया अच्छे से मिक्स कर लेना है एक अंडा फिर से ऐसे मिक्स करना है तेल अच्छे से दवा दिया और अच्छे से धक्का मार दिया ऐसा ही डार्ट कलर लाना चाहिए तो अब आपने करेंना है यह कवाब हो गया इसको यहाँ साइट में हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मज